की सब आज देखेंगा आप लोग के लिए बहुत ही प्यारा सा यूर्मेटber लेक्राएं ऑफ लाया ह neues जिससे बनाना बहुत ही आसान है बिनाने संप किसले की हाँ यहां पर देखेंगा मैं 25 ठंदों से हम इसको बनाएंगे आप इससे बड़ा बनाना चाहते हैं तो आप बड़ा भी बनासकते हैं यहां पर रखें यहां पर आपको इससे जादा पंदे रखने हैं तो आपको यहां पर यहां पर इसको 32 बनाना है तो 32 में आपको क्या करना है हैं आपको 16,16 के इसाब से इसमें 22 बने में और 8 फंद Minnesota रखने हैं इसके हाप आपको एक्स्टा रखने हैं 136,16 इसके फंदे और 16 के हाप वजाता है आठ तो आप इस तरव से इसके पंदे रखनेंगे 32 यह जाइ exacerbate by 5 इस तरह से हिसाब लगा सकते हैं कोई भी मुश्किल होती है तो आप मुझे कमेंट्स करते पोच सकते हैं तो यहां पर देखी गाइए इसके लिए मैंने पांच कलर की बूल ली है यहां पर नौननंबर की नीडली है और इसका डिजाइन देखेगा मैं आपको डिजाइन भी इसका दि को आपको दिखाऊंस सीख को भी अगर आप साथ में बनाना चाहते हैं तो आप साथ साथ फंदर कर मेरे साथ आप इसको बना सकते हैं तो चलिए फ्रेंट्स-वीडियो को स्टाइट करेंगे और स्टूर मैट सेफिंगी और यहां पर दिखेगा थे दालाँनी है ऐसे आब हम यहां पर 25 इो भार दालास ऑफ जाल एंगा राफ त्लाफ मेर्णी इंग और डालाएंगे भाटक आप 4 फो गाइए तरह को पर CW फंदे डाल लेने हैं मैं यहीं तोटल 25 फंदे। इस तरह से धाल ली नहीं है देख़ेगा। यह पहली स Alb amar कुल सीम्पल बनाना है कि यह हमारी सलाए डालने के बाद तो हमें यहां इसको बनागा। अब बहुत धिहांसे आप है अतोर बनाना है यह देखी हो इस तरह से करते हुट अ कि अ हू awesome I am not me shagate अ लेरा अगर आप़ा पाजDAY। अगर आप यह दिवा और पहां से बनाना है तकि हमारे इंदे कुझे नहीं तो प्ने अपनी मरजी से डालना चाहते हैं तो फंदे कैसे पर डाल सकते हैं, जैसे आपको आसान लगें, मुझे सबसे आसान फंदे यही लगते हैं, तो मैं जाहतर यही डालती हूं, आप अपनी मरजी से फंदे डाल सकते हैं, यह देखेगा, इस तरह से करते हूँ, आप यहां पर द सबी पंदे उल्टे उल्टे बनाने हैं यहां से पंदोक उल्टा बनाते हुए जाएंगे और लास्ट में दो पंदे बगायब उने छोड़ देंगे यहीं से वापस हो जाएंगे और उल्टी सलाई में कुछ नहीं करना है ऐसे हम पूरी सलाई को सिंपल तरीकर से उल्टा बना रेंगे पंदा हमें सीडी साइड में बटाना है और सीडी साइड में हमें लास्ट में दो पंदे बगायब उने छोड़ने हैं उन्टी सलाई में कुछ नहीं करना है उन्टी सलाई को हमें ऐसे ही कम्प्लीट कर लेना है अब यहां से देखीगा फिर से हमें दो खंदों का एक कर देना है यहां से खंदों को बनाते हुए जाएंगे हर बार हमें एक एक फंदा कम करना है सिद्य साइज में एक फंदा हम यहां पर इस तरह से देखीगा कम करते हुए जाएंगे और लास्ट में दो फंदी बगर पुने छोड़ देंगे यह आँ यहां वह देखेगा अब यहीं से वापस हो जाएंगे और last मे 2 बगायर पूर्णे छोड़ देंगे यहां से आप लोक यहां से हमने Canadrum में अभी क्रिछ कर लेंगे कि यहां से देखिएगा फिर से दो खंदे का एक करेंगे और यहां से खंदो को बनाते हुए जाएंगे तो है कि देखिएगा और लास्ट में दो खंदे बगायर पुने छोड़ेंगे अंगे देखिएगा yaa है इ pumped का से और यहींसे वापस होते हुए phone खें को फिर से ऐसे ही बनाते हूँ complete कर लेंगे को यहां पर देखिएगा एक बाब फिर सीषीथी शालाई देखिएगा दो फंदो का एक करेंगे और यहां से फंदो को बनाते हुए जाएगे फिर से हमें लास्ट में दो बंदे बगार पुने छोड़ देने हैं, यह देखेगा ऐसे, और यहीं से वापस हो जाएंगे, और उक्टी सलाई को सिंपल ऐसे ही बना लेंगे, यहां पर देखेगा, हमने एक एक करते हुए देखेगा, एक, दो, तीन, चार, पांच बंदे गटाएं यहां यहां पर देखेगा, और यहां पर देखेगा, दो, चार, छिह, आठ, दस पंदे dope, दो करते हुए छोड़ दी जोड़ दिए, अभी हमारे पास तरहरे पड़ देखेगा, धिन, शह दुक द़ोपर भाने éए, तो हमने यह यहां पर एक एक करते हुए फंदी गटा dusty, अब ह करें गाओ स्ब्सक्सक्राइब करिए करें की यहां से घआंसे करिए को मत भूंत तो आपांके लिए और नेहां ल Tsch कण्सक्राइब को बेंगे और नहीं के शाउनें दुप बनाखेंगे करल accessories which we Youtube खोडनाएन क्वर्म भूंत नए अजिए एक पड़ागा है LE empire就是 like these two elements आज बंदे एक एक करते हुए बढ़ाने हैं और उल्टी सलाई में कुछ नहीं करना है सारे बंदों को हमें ऐसे ही बना लेना है यहां से फिर से देखिएगा बंदे को बढ़ाएंगे यह देखिएगा इस तरह से और लास्ट में दो फंदे बगार बंदे छोड़ देंगे यहीं से वापस हो जाएंगे और उल्टी सलाई को ऐसे ही सिंपल कम्प्लीट करेंगे मैं आपको इसलिए बना कर दिखा रही हूँ उल्टी सलाई भी कि आपको कंफ्यूजन नहों कि किस तरह से बनाना है बहुत ही आसान बिग्रेनर्स के लिए डूर में है आप देखिएगा फिर से हमें यहां पर फंदे को बढ़ा लेना है और लास्ट में दो फंदे बगार पुने छोड़ देंगे यहीं से वापस हो जाएंगे और उल्टी सलाई को ऐसे ही कंफ्यूजन कर लेंगे फिर से देखिएगा यहां पर फंदा बढ़ाएंगे देखिएगा और लास्ट में दो फंदे बगार पुने छोड़ देंगे यहीं से वापस हो जाएंगे और ये बंदे यहां से बुल लेंगे तो इस तरह से हमने देखेगा एक करते हुआ पर पांच बंदे बढ़ा लिए और यहां पर देखेगा दो, चार, छे, आठ, तस, आरा, चौदा, सोला, अठारा, बिस बंदे हमने यहां पर छोड़े हैं और पहले हमने पांच बंदे घटाए पर पांच बंदे बढ़ा लिए यह देखेए हमारे पांच बंदे हैं आप देखेगा क्या करेंगे अब हम यहां से पूरी सिलाई बनाएंगे ऐसी सिंपल इसी कलर के साथ पूरी सिलाई को हमें कम्प्लेट करना है यानि कि जो फंदे हमें छोड़े थे वो हम सभी सिलाई में बना लेंगे देखेगा जितने भी फंदे छोड़े थे आपको सारे बना लेने हैं हाँ पर अगर आपको डॉर्मेट बनाने मुश्किल लगते हैं तो आप इस तरह से मेरे साथ साथ बनाते हुँ जाया करें तो आपको बहुत ही आसान लगेगा डॉर्मेट को बनाना देखेगा और लास्ट के पंदे को सीधा बनाएगे तो देखेए सभी पंदे हमने बना लिए हमारे 25 पंदे हैं अब देखेगा हम यहां से कलर चेंज करेंगे तो यहां से हमें देखेगा कलर लगा लेना है इस तरह से यहां पर नौट लगाते हुए देखेगा कलर को चेंज कर देखेगा इस तरह से सकेंड कलर के साथ हमें पूरी सलाई बना लेनी है तो यहां से हमारी next पत्थी स्टार्ट हो जाई यह पत्थी हमारी next पाली पत्थी भी इसी तरह से बनेगी same जैसे हमने यह पत्थी बताई आपको ऐसे बनानी है अब हमें फिर से यहां पर इसी तरह से करना है देखिएगा दो फंदों का एक करेंगे और यहां पर फंदों को छोड़ेंगे फिर से दो फंदों का एक करेंगे और फंदे यहां छोड़ेंगे तो हमें एक एक करती पाच बंदे गटाने हैं और यहाँ पर दस बंदे छोड़ देने हैं फिर एक एक करती पाच बंदे बढ़ाने हैं और यहाँ पर दस बंदे चोड़ देने हैं इस तरह से टोटल 20 बंदे छोड़ेंगे और पाच बंदों पर हम अपना वर्ब करेंगे तो से बनाई है और यहां पर मैंने सको सीधी साइट से बंद कर दिया है आप देखेगा आप हम इसकी सिलाई करेंगे तो सिलाई करने के लिए देखेगा यहां से हम इसको सिलेंगे मैंने इसमें धागा छोड़कर रखा है ताके हम यहीं से इसकी सिलाई कर सके देखेगा आपको अध्यान से देखना है, यहां से देखेगा, मैं इसकी सिलाई करूँगे, और यहीं से मैं आपको देखेगा, इसको साथ साथ इसका होल भी भरना आपको बताऊंगे, देखेगा, यहां से यहां से हम साथ भी होल भर सकते हैं, आबाद में भी भर सकते हैं, तो देखेगा किस तरह करेंगे यहां से हमें धागः को इस तरह से निकालना है तो फोड़ी दोरी पर हमें धागः को इस तरह से निकालना है एक आगर आगर लाई को इस तरह से खीज़ देना है यहां से हमारा ही होल बर जाएगा आप देखेगा हमें यहां से यहां तक इसको मिला कर सीना है तो देखेगा सिलाई कैसे करेंगे यह देखेगा यहां से यहां से सिलाई करेंगे तो यहां से यहां तक मैं से लाज तक सी लेती हूँ फिर आपको दिखाती हूँ तो यहां पर देखेगा इसको मैंने इस तरह से सिलकर कंप्लीट कर लिया आप देखेगा हम इसकी नेक्स्ट पत्यां बनाएंगी तो इसके लिए हम यहाँ पर देखेगा राट कलर से आठ पंदे डालने हैं यह देखेगा यहाँ पर 8 लगाएंगे फिर से और 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, आठ पंदे डालने के पाद देखेगा पहले सलाइग को यहाँ पर तिक्कुर सिंपल बनाएंगे यह देखेगा पहले सलाइगे सिंपल बना लेंगे यह देखेगा अब देखे क्या करेंगे अब हम यहाँ से पंदे को बढ़ा लेना है एक पंदा बढ़ाएंगे और यहाँ से पंदों को बनाते हो जाएंगे और लास्ट में दो पंदे बगार बने चोड़ देखेगा यही से वापस हो जा सब्सक्राइब करना है उलंटी सलाई हमें बिलकु beasts बनानी है उस्थतरा से अब फिर चान से यहां पर स्ब्ल बावाना है जखाज को बढ़ाएंगे और यहां से पंदो को आप धहाैं, बगार बना लेंगे यह देखेंगा और यहां से बनाती हो जाते होई जाएंगे और लास्ट में दू पंदे बगार बने चोड देंगे और वापस आजाएंगे और उंटी सलाई को ऐसे ही complete कर लेंगे फिससे हमें यहां पर फंदे को बढ़ाना है देखेगा और यहां से बंदो को बनाते हुए देखेगा लास्ट में दो फंदे बगार बने छोड़ देंगे यहीं से वापस हो जाएंगे और यहां पर बंदे इस तरह से बना लेंगे तो यहां पर धिहान से देखेगा आप लोग हमने के करते हुए यहां पर देखेगा चार बंदे बढ़ाएं 1,2,3,4 और 2,2 करते हुए देखेगा आठ फंदे छोड़े हैं तो चार छे आठ आठ आप देखे क्या करना है अब हमें प्रिस लाई को ऐसी ही बना लेना है यानि कि जितने पी फंदे हमने छोड़ेते वो हम यहां पर सभी बुल लेंगे यह देखेगा इस तरह से लास्ट के फंदे को आपको सीधा बना लेना है यहां से इस तरह से देखेगा हमारी हाफ पत्ती बन गए अब हाफ पत्ती के लिए देखेगा क्या करेंगे हम यहां से इस पे वाइट कलर एट करेंगे देखेगा यहां से इसे धागे को इसके अन्दर सिक्यूर करदेंगे इस तरह से बनाते हूए सबी फंदों को हम यहां पर बना लेंगे देखेगा अब हमें क्या करना है देखिए यहां पर पहले हमने एक एक करती चार फंदे बढ़ाये थे अब हमें एक एक करती चार फंदे गटाएंगे तो यहां से फंदे को गटाएंगे और लास्ट में हमें जैसे हम फंदे छोड़ाये थे बगार गुने इसी तरह से हमें फंदों को छ बटाना है यह देखेगा और लास्ट में दो फंदे बगार बुने छोड़ देने हैं यह देखेगा इस तरह से यहीं से वापस हो जाएंगे अब उल्टी से लाइक ऐसे ही कंप्लेट कर लेंगे यहां से देखेगा दो फंदों का एक करेंगे और यहां से फंदों को बनाते हुए जाएंगे और दो फंदे ऐसे ही देखेगा छोड़ देने बगार बुने अब यहां से देखेगा अब आपको ध्यान देना है लास्ट वाली सलाई पर ध्यान देना है आपको यहां से देखेगा दो फंदों का एक करेंगे और यहां से देखेगा अब हमें सारे फंदे बना लेने हैं यह देखेगा इस तरह से हमें और लास्ट फंदे को हमें सीधा बनाना है तो देखेगा क्या हमने यहां पे करते हुए चार फंदे गटा दिये तो देखे एक, दो, तीन, चार, पांच, शाथ, आठ फंदे हमारे हैं, जैसे हमने आठ फंदे यहां पर डाले थे, अब हमें नेक्स पत्ति के लिए देखे क्या करना है, फिर से हमें रैट कलर को लगाना है, यह देखेगा, रैट कलर लगाने के बाद फिर से हमें पत्ति को बनाना है जैसे हम बना रहे थे यानि के पहले हमें करते हूं यहां पर चार फंदे बढ़ाने यहां पर दो दो फंदे छोड़ने फिर एक करते हूं हमें चार फंदे घटाने और दो दो फंदे फिर से छोड़ने तो इस तरह से पती को ऐसी बना लेना है तो मैंने इसको किस त इस तरह से यहां यहीं से बंद कर देंगे। आपको ध्यान लखना है जब अभर प्लास्ट फंदा बंद करेंगे उसी के साथ सारे फंदों को हम यहां पर इस तरह से बंद कर देंगे। इस तरह से मैंने इसकी यह देखेगा ऐसे 3 पतियां यहां पर तैयार किये है और 3 पत्य प्तियों को इस इसंदी को लगाएंगे और पिर यहाँ पर हम यहाँ देखेगा इधर यहाँ पर मैं इसको हमें छोड़ देना है इसी तरह से हमें सारे पत्तियों को लगाना है देखेगा मैं आपको दिखाद में भी नवजीत पर तो यहाँ पर देखेगा कुछ भी इस तरह से हमें इसकी पत्तियों को सैट करना है एक पत्ति एक कलर से इस तरह से सेट करेंगे और यह वाली पत्तियों को छोड़ देंगे तो अब मैं आप सिलना बताऊंगे इसको हमें कैसे सीना है तो ध्यान से देखेगा तो देखेगा आपको यहां से यहां तक इस पत्ति को सिलना है यानि कि इस तरह से करते हुए ऐसे सीना ह आपको पत्ती को तो यहां पर मैं पहले सबसे पहले यहां पर इसमें धावे को यहां पर अटेच कर लेते हूं यहां से अब इसके बाद हमें यहां से इसके सिलाई करनी है यहां से यह देखेगा ऐसे मिलाते हैं वह सिलिना इसको पहले हम यहां से इसे पक्का कर लेंगे अब यहां से यहां तक इसकी सिलाई करनी है तो देखिए कैसे सिलाई करेंगे आपको धिहां से देखना है यह देखिए का एक पत्ति में आपको सिल्कर भिपा देते हूं तो फिर बागी पत्तियां आप आसाने से इसमें लबा देंगे यहां से इस तरह से आपको लवाना है इसको देखीगा यहां से सेंटर में विल्कुल आपको ध्यान अपना है कि पत्ति को कैसे सैट करना है हम देखें इस तरह से इपत्ति लास तक आपको ऐसी सिन्नी है और यहां से इसको पक्का करते हुए कट करेंगे दागे को आपको ध्यान से पक्का करना है यहां पर देखेंगा यहां से इससे धागे को कट कर देंगे तो यहां पर देखे कुछ इस तरह से हमारी पत्ती लग जाएगी तो सारी पत्तियां आपको इसी तरह से लगा लेनी है मैं यहां पर यह पत्तियां सारी सी लेती हूं फिर आपको दिखाती हूं यहां देखेगा मैंने इसको इस तरह से सिलकर कंपलीट कर लिया है बहुत ही प्यारा सुन्दर सा डॉर्मेट बना है आप इसको जरूर प्राइब करेजिएगा और अपना फिडबैक भी दीजिएगा कि कैसा लगा अगर आपको मेरे डॉर्मेट के डिजाइन पसंद आते हैं इस वीडियो को लाइब और शेयर करें कमेंट करें और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बारा आएं तो चैनल को सब्सक्राइब करने मिलते हैं ने वीडियो में एक नए डॉर्मेट के साथ तब तक के लिए थैंक्यू